हेलो दोस्तों तो आज हम मिल रहें न्यू रेसिपी के साथ जिसमें हम बनाएंगे एकदम क्रिस्पी करारा टेस्टी नाश्ता जो की बहुत कम टाइम में बन जाएगा और आप लोगों को बहुत पसंद भी आएगा तो आप भी बना के ट्राय जरूर कीजिए तो नाश्ता ब अभी में अटा प्सके के लिए एक बड़े लिया यह एक बड़ा बर्तन में ले लिया इसमें हमें आटा डाले ना है أو और से आम गृ watts ढ़ा और अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चमच कोई और आप इस नाच्टे को और हेल्थी बनाना चाहते हैं तो आप इसे सिर्फ गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं और इन सब चीजों को हमें इसमें मिक्स कर लेना अच्छे से अब इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक साफ्ट डोते आर कर लेना है थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे आप देख सकते हैं डो मैंने बना के तयार कर लिए विल्कुल सौफट है देख सकते हैं इसे हमें ड़कते थे represent करने के लिए लग के लिए यह फ़र के रख़़एंगे इतने हम आम स्टस्ट कर लीए हम आलो की पाल़ाने के सटफिंग गिलिया है चारे मिडियम साइ्स के इ लें टावल है कि मटंड़िये के लिए क्ट्ट्ट कि उसके निया है से निभ deceased C ed a दिनां जटपेटी से मगने नहीं टानाओ कैने बाभ लिए और अधे ऌहाट से न्य। जब आधा है मिर्चट लाओ आखे निया है दालेंगे नमक अब इसमें डालना है प्याज तो यह दो प्याज नेलिया था इसको मैंने चॉपर से चॉपक कर लिया इच्छे से यह सारा प्याज भाल देना है अब इसमें डालना है थोड़ा सा बरेक कटा हुआ हरा धनिया और अभी साही जीजे हमें इसमें मिक्स कर लेनी है सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर लेनी है देख सकते हैं आलो का मसाला हमारा बिल्कुल तयार हो गया है अब इसे हम साइड में अलो की स्टॉफिंग में तयार हो गई है अब आटा चेक पड़ लेना है तो आप देख सकते हैं यह अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और अब इसे हमें थोड़ा सा मसल देना है जिससे कि और नरम हो जाएगा अब हमें हमारा आटा ले लेना है और इसको साइड रग देंगे नीचे डालेंगे थोड़ा सा सुखा आटा और इसे हमें लंबा लंबा कर लेना इसमें हमें लंबा लंबा कर लिया है और अब इसके हमें बराबर पीसीज कट कर लेने हैं सब के बराबर पीसीज हम कट कर लेंगे सारे पीसीज हमने कट कर लिया है बराबर पराबर तो आप देख सकते हैं सारे पीसीज मैंने बराबर कट कर लिया है सारे हम साइड में रख देंगे और एक को हम अच्छे से गोल कर लेंगे अब देख सकते हैं से मैंने अच्छे से गोल कर लिया है और अब थोड़ा सा सुखा आटा डालना है हमें नीचे और इसको हमें पतला पतला बेल लेना है हलके हलके हाथों से बेलेंगे ओक sixth शुब्षे लिए और नादा ज्यादा पतला है और नहीं ज्यादा मोटा चारो तरब से बराबर कि उस्य तरह और इस तरह सारे बेल के तयार कर लेने हैं और तबा गरम रख देना है तबादा इक नहीं Tribe नियुक्षान करना है एकयकर के रोटी हम इसे पर चाल देंगी, फ्लेम हमें मेडियम और हलके बबल узнаता है कि आपधे सकते हैं एक सेट बबल्स होनी है इसे हमें पलट देण और इसी तरहा सेट रहाँ दूसरी साइड भी सैके शीक या है आपकिया डीकम निखाले आपको आपके वाला मुआ है। आप देख सकते हैं लोगी ओनाले है इसी तो एक टीयार करना नेगी도 हो और है ले कि आप लुए कुछ पेजवावान जाहें शेटनी और रेड चिली आप लूट बुभा है तोमेटो कैचप चारो तरफ अच्छी से स्प्रेट कर देंगी आप देख सकते हैं पूरे में अच्छी से लगा दिया मैंने अब हमने जो आलो की स्टफिंग तैयार की थी वह हमें ले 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 लिए थोड़ी सी ले लेंगे स्टफिंग और इसकी एक साइड में लगा दिना है पूरे में नहीं लगाना है एक ही साइड पर लगाना है अच्छे से पूरे में आप देख सकते हैं स्टफिंग में ने लगा दिया है अब लेंगे हम थोड़ा सा मोजरेलर चीज आप चाहे तो प्रोसेस चीज भी ले सकते हैं तो डाल देंगे अच्छे से इसमें अब इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से रख सकते हैं कम ज़्याद़ करना है और अब इससे वहीं फोल्ड कर देना है और साइब में प्रेस कर देंगे हैं जिसके कि यहीं छीपप जएगा इस पर अच्छे से आप देख सकते हैं बिल्कुल हमारा तयार हो गया है हम साइड में रखते जाएंगे और इसी तरह हमें हमारी दूसरी बनाके तयार और इसकि पाल से पहले है टमेटो कैचप अभी ञए में केचप में पूरे में तोमेटो कैचप अब लीना अलो की स्टॉफिंग यह प्रेशा पर लिम्सको अच्छे से लगा देना है स्टॉफिंग मैंने अच्छे से लगा दिये हैं अब लेने हैं थोड़ी से चीज और इसे पूरे में अच्छे से डाल देना है और इसे हमें फोल्ड कर देना है और हलका सा प्रेस कर देना है जिसे की यह हमारा निकलेगा नहीं चिपल जाएगा अच्छे से तो आप देख सकते हैं यह बनके हमारा तयार हो गया है दूसरा भी और इसी तरह हमें सारे बना के तयार कर लेने हैं जाब देख सकते हैं अच्छे स्टफिंग भर दिया अब घास एक तवा गरम रख देना है अब बोड़ा देंगे अच्छे से अब लगा सकते हैं एक रोटी हमें अब या कि हम रोटी रख देना है थो ब saya लए दो अबné एक साइब से सीतने देना है फ्लेम भी में डखनाा है जिसरी की अख्यो क्रिस्पी होते हैं जाएंगी तोड़ी करारया बनेगी और हल्का हल्का प्रेस कर देंगे 네 आप इसे हमें चेक कर लेना एक साइड से तो हलका सा उठाएंगे और बरेट लेंगे अवानिय हमें परफे आप देख सकते हैं एक साइड से दोनों अच्छे से क्रिस्पी करारे सिंग गई हैं दूसरी साइड से भीजीस २िंदे हलका सा प्रेस कर देना है और आप देख सकते हैं दूसरी साइट से भी अच्छे सिट गई है और इसके किनारे रह गए हैं तो एक चिम्टा ले लेंगे और इसे हमें इस तरह से पकड़ के इसे खड़ा कर लेना है जिसे कि यह सिख जाएगा अच्छे से दूसरे को भी हमें इसी तरह करना है तो आप देख सकते हैं यह ऐन साइट से थिक गया अब इसे हमें खड़ा करके इसे कि आज से सिख जाएंगा अब दोनों को एक साथ पकड़ लेंगे जिसे कि यह दोनों हमारी अच्छे से आजए और अभी दोनों अच्छे से सिख गई है पूरी अभी से हमें प्लेट में निकाले ना एक किक करके दोनों प्लेट में निकालेंगे और जो बची हुई है वह भी हमें शेक लेनी है तो सबसे पहले लगाएंगे बटर अच्छे सिख परता दोनों अब अभी में रखेंगे और शया कर में रख माफुत हर घ्रनजों इस और इसे हल्का सधा कर देंगे दोनों को आप देख सते यह वी तो अबने वह साइट जाक है क्षेट कर देना है उता हरी में बिट कर देना है तो आप हमारे मेंदा बनी नाशता भी नाश्ता सबस्क्री ROPP जया रगायोग है बहुत कम टाइम लगा बहुत कृल्या तैस्टी बनाए है, आप देख सकते हैं स्टुफिं चैशमी कितनी चीका निथे ले नाश्ता выпуск पित्तिक हएं और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट विडियो